दोस्तों आज भी कई सारे घरों में रात के समय ज्यादा रोटी बिनाई जाती है ताकि सुबह जाने वाले लोग बचीवी बासी रोटी को खा कर जा सके जब कई ऐसे लोग भी हैं जो बासी रोटी को हानी कारक मानते हैं और बचीवी रोटी को प्षाक देती है जब भी कुछ घरव में बासी रोटी बच जाती है तो सुबह उसे सेख कर उसे में नमक तेर लगा कर खाते हैं तो यह जानते हैं श्रीड के लिए बासी रोटी कितनी फाइदेमन्द है आज हम आपको बासी रोटी के बारे में ऐसी बात बताने जा रहे हैं जिस से आप आँ जान होंगे, केवल यही नहीं, इसके बारे में जान कर आप हैरान भी हो जाएंगे, क्या आप जानता है कि 20 रोटी खाना श्रीर के लिए बहुत फाइदे-मन्द है, जी हां दोस्तों, 20 रोटी का 7 करने से कई सारे फाइदे मिलते हैं, रोज दिन में लोग वो खाने गल दी जाती है अगर रोज सुबह बासी रोटी दूद के साथ खाई जाए तो कई फाइदे मिलते हैं तो आज हम आपको बताता है कि बासी रोटी खाना किस तरह दे श्रीर के लिए फाइदे मन्द है जीस व्यक्ति का रक्त चाप ज्यादा होता है उसे हर दिन बासी रोटी से जुड़े रोगों को ठीक करने मदद मिलती है हर सुबह दूद के साथ बासी रोटी खाना से ऐसे ठीक हो जाती है और व्यक्ति की पाचन शक्ती वी मजबूत होती है तो दोस्तों यह थे बासी रोटी रोटी म्वांताötं के नदिन फैदने के फाइद है साथ इसको शेयर जुरूर करें ताकि वो भी इसका फाइदा उठा सकें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्तेवर्दिक जानकारिया लेकर आते रहेंगे तो जुड़े रेमेडिय अपडेर्स के साथ नमश्कार धन्यवा झाल